मुझे विडियो में इस वीडियो में हम भी सीचेंगे कोई सट्वित में अगर हमें करन्स विडिया गया है किसी ब्रांच के साथ में जैसे यहाद वी और दी मोट के बीच में यहाँ पर एक करन्स विडिया गया है तो ऐसी कंडिशन जब आती है तो simply alien लगाना या फिर mesh analysis अपलाई करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो उसके लिए super mesh analysis हमने use करना है अब यह होता क्या है actually super mesh analysis super mesh analysis को यह सी मुश्किल टेखनीक में यह एक simple सा न्यूम्री दले इसको हम solve करेंगे आप follow करिए आपको देन में आ जाए तो देखिए एक mesh हमें यहाँ पर दी गई है A B C B एक ना A B C D E F A और यह जो पूरा सरक्षिट है इसको हमने super mesh analysis से solve करना है simple thing है super mesh analysis से solve करना है ऐसा कोई question अगर आपको नहीं भी पूछा जा रहा है तो भी circuit क देखिक हैं हमें समझ में आ जाता है कि इस super mesh analysis हमने apply करना है क्योंकि इस तरह से कोई एक branch में हमें current source directly दिखाई पादा है ऐन्यों कोई directly अगर current source हमें दिखाई पादा है इसा branch में तो हमें super mesh analysis apply करना है कि यह बात समझ में आती है समझ ने ψब feels तो सिंपल जो हमारा मेश अनालिक्स है जो हम केवेल मेशन से यूज करते हैं उसको हम अप्लाइ करेंगे तो रही कि फॉर मेश ए बी सी एफ ए ए ए बी तो इसको हमने केवेल अप्लाइ करना है उसके बात दूसरी मेशन है हमारी इसको भी हमने केवेल अप्लाइ करना है मतलब मेश अनले से समने अप्लाइ करना है तो सबसे पहले हमारी स्केप क्या रहेगी कि इनकी करन्ट डारेक्शन्स हमने फिक्स कर लेनी है, तो देखिए, current direction इसके fix करेंगे, यहाँ पर देखिए, voltage source का positive में ले आते हैं, negative यहाँ पर है, तो इसकी current direction हम clock wise consider कर सकते हैं, no issue अगर आपने anti clock wise भी consider किया, तो कोई दिक्तत नहीं है, ठीक है, यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर current direction हम आजूम करेंगे, त यहाँ पर आजूम कर सकते हो, हमने clock wise किया है, हाँ लेकिन यहाँ पर आगर आते हैं, इस मेश में, ठीक है न, तो ऐसी ही current direction आप आजूम करेंगे, कि जो current source की है, जैसे कि यह है, anti clock wise, ठीक है न, तो anti clock wise अगर आजूम करेंगे, तो mathematics की resolve करने के लिए आपको तोड़ा easy सब्वग और current i3, ठीक है न, तो यह तीन हो गए अपने mesh current, इनका value हमने find out करनी है, देखिए किस तरह से रहे हैं, सबसे पहले तो हम mesh ABCFE को, के विए लख लाए करेंगे, किस तरह से देखिए, so, यहाँ पर कितना voltage drop होगा है, देखिए, 1 और multiplied by i1, so, 1 i1, okay, यहाँ पर आग प्लस 1 i1, यहाँ पर आगए, देखिए, यहाँ पर इस 1 home register में से 2 current flow हो रहा है, एक i1 उपर से आएगा, और एक i3 इदर से आएगा, मतलब दोनों की direction कैसी है, register के alarm, same है, इसलिए, प्लस 1 multiplied by i1 प्लस i3, okay, अभी यहाँ पर आगए, यहाँ पर आने के बाद, देखिए, यह यही रेडिस्टर कैसा है, common है, दोनों में से कीगे, तो i1 की direction ic है, और i2 की direction उसके opposite है, okay, और i1 जो की हमारा अभी principal current है, है ना, i1 जो की हमारा अभी principal current है, तो हम क्या करेंगे, प्लस 1 home multiplied by i1 minus i2, जो opposite current है, उसको minus कर देंगे, equals to 0, ठीक नक, सबके सब resistance हागे, मतलब सबके स एड करगी, equals to 0, इसको अगर solve करेंगे, तो हमें मिलेगा, 4i1 minus i2 plus i3 equals to 0, ठीक है न, यह equation solve करने के बाद, हमारा, finally, यह equation मिलेगा, तो, this is our suppose equation number 1, okay, इसके बाद में आगे बढ़ते है, दूसरी में हमारी कुन सी है, देखिए आगे, fcdef, ठीक न, fcdef को हम, केवेल अप्लाइ करेंगे, so, for, wish, fcdef, okay, इसके लिए हमने, केवेल अप्लाइ करना है, किस तरह से करेंगे, हमारी में देखिए यहाँ पर, यहाँ पर सबसे पहला voltage source, अगर हमें consider करके चलते हैं, तो, देखिए यह I2 यहाँ से, negative terminal से अंदर जा रहा है, है न, voltage source के, negative terminal से अंदर जाएगा, मतलब, voltage क्या हो रहा है, मतलब, minus 10, plus, plus क्या रही न, 1 ohm multiplied by इसमे का current, so, I2 minus I1 आएगा, क्योंकि हमारा principal current अभी क्या है, I2 है, और I1 उसकी opposite direction में है, तो, 1 ohm में से कितना pass हो रहा है current हमारा, I2 minus I1, so, 1 multiplied by I2 minus I1 plus, यहाँ पर देखिए, इस 1 ohm resistance के पास में आगे है, तो, I2 उपर से आएगा, और I3 वह भी उपर से आएगा, मतलब, दोनों की direction से हैम है, तो, total current रहेगा, I2 plus I3, so, plus 1 ohm multiplied by I2 plus I3 equals to 0, okay, अभी इसको अगर solve करेंगे, तो, हमें क्या equation मिलिंगा finally, अभी, minus I1 plus 2 I2 plus I3 equals to 10, इसको अभी, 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 अभी 3 की लिए मतलब, I3 की लिए आएंगे, तो I3 किसको related है, current source 3 ampere को, so our I3 is equal to directly हम लिख सकते, 3 ampere, so, for branch, क्या ना, branch है, कौन सी branch है, देख लिख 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 सकते हो, so, for branch is BB, क्या है, I3 is equal to 3 ampere, so this is our equation number 3, क्योंके लिख अभी हमें, तीन equation मिल गए, तीन equation कौन से कौन जए, एक पहला वाला, 4I1-I2 plus I3 is equal to 0, दूसरा equation, minus I1 plus 2I2 plus I3 is equal to 10, और दिसरा equation I3 is equal to 3 ampere, अगर I3 की value हम इसमें या पकिर equation number 1 में put up करते हैं, तो हमें modified equation मिलेगा, और वो equation को अगर हम solve करेंगे, तो हमें I1, I2, I3 की value मिल जाएगे, तो I1 की value हमारी रहेगी, sorry, इन तिनों को आप में simultaneously solve करना है मतलब, so, solving equation 1, 2 & 3 simultaneously, आप simultaneously solve करें, या पर फिर जो camera for wrong method में ने बताया था, इसके पहले की videos में दिया है, तो इसको मतलब तीनों equation को आप matrix form में convert करके भी, इसको solve कर सकते हो, ठीके न, तो यहाँ पर क्या रहेगा, I1 is equal to, हमारी value आएगी, 0.14 ampere, I2 is equal to value आएगी, 3.57 ampere, और I3 is equal to value जो है, अमारी 3 ampere, तो यह तीनों equation आप solve कर सकते हो, आपका answer IC आएगा, ठीके न? तो यह था simple सा एक numerical, दूसरा और numerical दिखते है जिसमें, तो अलग-अलग current source हमें दिये गाया है, देखिए, यह हमारा numerical, यहाँ पे भी 3 loops है, और यहाँ पे एक current source है, यहाँ पे एक current source है, तो यह बात simple से ही, कि यहाँ पे हमने supermiss analysis apply करना है, तो देखिए कि इस तरह से हम supermiss analysis यहाँ पे apply कर सकते है, तो simple है, current direction सबसे पहले हम azim करेंगे, current direction अभी इस mesh में अगर हम आएंगे, तो इसको clockwise अमने azim करना है, suppose this is our i1, ओके, यहाँ पे हम clockwise consider करके चलते हैं किपसे, this is our i2, ओके, यहाँ पे आगे है, तो current source से direction देगे, फिर भी clockwise है, तो यह आएगा हमारा direction, ठीक है न, तो किनों के किनों current direction हमने azim कर लिए, इसके बाद में, for mesh a, b, f, g, a, या फिर branch ag, जो भी है, हम सिधा सिधा करेंगे, for branch ag, ag, क्या मिलका है हमें, i1 is equal to 4 ampere, ok, i1 is equal to 4 ampere, ठीक, धैन में रखी, या, तो generally direction आजूम करते हो, आप current source के direction से ही, आजूम करिए, मतलब आपको value find out करने में कोई दिक्तत नी जाहिए, अगर आप anti-clockal direction आपे find out, consider करते थे, तो आपका i1 is equal to minus 4 ampere आपा, लेकिन हम, ऐसा कुछ नहीं करने वाले है, जो current source के direction हमें दिखाईते ही रही है, उसी हिसाब से हमने mesh के direction भी, sorry mesh current के direction भी assume करके चल लिए, तो हमारा i1 is equal to 4 ampere, suppose this is our equation number 1, now for mesh bcdhb, i2 की लिए हम जाएंगे, so for mesh bcdhb, okay, तो देखे, क्या रहेगा यहाँ पर, यहाँ से शुरू करते हैं, तो देखे, सबसे पहला हमारा resistance है 1 ohm का, तो 1 ohm multiplied by i2, total voltage drop रहेगा 1 ohm multiplied by i2, that is 1 i2, यहाँ पर आगे, यहाँ पर voltage drop कितना रहेगा, 2 ohm multiplied by, दोनों भी current, मतलब i2 इधर से आएगा, पर i3 इधर से आएगा, बराबर है, तो दोनों करण कैसे है, mutually opposite है, तो i2 minus i3, क्योंकि हमारा principal current अभी कौन सा है, i2 है, ठीकिना, तो हमने i2 को positive consider करना है, तो हमारा answer, sorry, यहाँ पर voltage drop कितना रहेगा, 2 multiplied by, i2 minus i3, okay, प्लस, यहाँ पर आगे, 2 ohm की बास में, यहाँ पर आगे, तो हमारा total voltage drop कितना रहेगा, 2 multiplied by, अभी देकि, i2, यह, i2 की direction ic में, और i1 की direction, उपर से नीचे के हो रहे, है ना, यहाँ पर principal current है, यहाँ आगे, i2, को हम के consider करेंगे, आपर total current, i2 minus i1, so, this is equals to 0, ठीके ना, अगर इसको अगर हम सौल करेंगे, तो हमीचान लेगा, minus 2 i1 plus 5 i2 minus 2 i3 equals to 0, so, this is suppose of our equation number 2, अभी last loop के लिए गाएंगे, यहाँ पर हमने, sorry, यहाँ पर हमने, sorry, यहाँ पर हमने अगर loop नहीं भी consider की, तो भी चलेगा, क्योंकि देखिए, यहाँ पर SDEFH, यह loop अगर हम देखते हैं, यहाँ पर HF branch के पीच में, एक current source दिया गाया है, 2 Ampere का, ठीक है ना, तो हम सिदा सिदा branch के लिए गाएंगे, जाएंगे, तो O है हमारा, suppose for branch HF, यहाँ, branch HF, branch HF, branch HF में क्या दिया गाएंगा है, यहाँ देखिए आपर 2 Ampere, यहाँ तो 2 Ampere का current source है, लेकिन 2 Ampere का current source मतलब क्या है, I1 और I3 का resultant है, ब्राबर है, I1 और I3 का resultant है, तो देखिए आपर, I1 के direction Ic है, और I3 के direction Ic है, मतलब according to current source है, तो I3 हमें यहाँ पर positive consider करेगा, और I1 हमने negative consider करना पड़ेगा, So, 2 Ampere will be the resultant of I3 minus I1, okay, So, I3 minus I1 is equal to 2 Ampere, okay, So, this is our equation number 3, तेखिए आपर यहाँ यहाँ पहला equation है, पहला equation हमारा, I1 is equal to 4 Ampere, दूसरा equation है हमारा, minus 2 I1 plus 5 I2 minus 2 I3 is equal to 0, यह हमारा दूसरा equation हो गया, ओकी, और दूसरा equation है, I3 minus I1 is equal to 2 Ampere, किनो equation को अगर हम solve करेंगे, तो आमें values में लेगी, I1 is equal to 4 Ampere, I2 is equal to 4 Ampere, and I3 is equal to 6 Ampere, तो एक सिंपल सा कंसिप्ट है है, सुपरमेश आनलिसिस, तेकिना, जो भी आए ब्रांच में आपको डारेक्ली करण सोर्स गिया गया है, तो उसको आपने सिधा सिधा जो करण सोर्स है, उसको ही कंसिडर करके, तो यह था हमार सुपरमेश आनलिसिस, इस वेडियो में सिर्फ इतना है, थैंकियो वेरी मुच्च